Hello everyone, welcome to class number 20 of the chapter JAVA PROGRAMMING. आज के क्लास का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है डूइंग बेसिक प्रोग्राम आउटपुट। तो एक पर्टिकुलर जावा प्रोग्राम में हम बेसिकली आउटपुट कैसे जनरेट कर सकते हैं उसके बारे में आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो कोई भी प्रोग्राम हम क्यों लिखते हैं? कोई भी प्रोग्राम हम इसीलिए लिखते हैं ताकि हमारा सिस्टम उस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करके ऑपरेशन परफॉर्म करे और ऑपरेशन परफॉर्म करके हमें कुछ result as a output generate करे। तो हर एक प्रोग्राम का मेन मोटिव होता है कि कुछ ना कुछ आउटपुट जनरेट करना। तो कोई भी प्रोग्राम में अगर हमें आउटपुट जनरेट करना है तो उसका बेसिक आउटपुट हम कैसे जनरेट कर सकते हैं कोई भी एक बेसिक प्रोग्राम में, उसके बारे में आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं discussion. So in Java we can simply use system dot out dot println और system dot out dot print और system dot out dot printf statement to send output to standard output और टू स्क्रीन। हमारे कंप्यूटर स्क्रीन में एक जावा प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करके आउटपुट जनरेट करने के लिए हम ये तीन स्टेटमेंट्स यूज कर सकते हैं, system dot out dot println और system dot out dot print और system dot out dot printf statement. ये तीन स्टेटमेंट्स में से कोई भी स्टेटमेंट को यूज करके हम जावा प्रोग्राम में क्या कर सकते हैं, आउटपुट स्क्रीन में, कंसोल स्क्रीन में आउटपुट जनरेट कर सकते हैं। जहां पे सिस्टम क्या है, सिस्टम एक क्लास है, आउट क्या है, आउट, आउट एक उसका फील्ड है जो क्या करता है, जिसका काम यह है कि आउटपुट डाटा को एक्सेप्ट करना। मतलब एक पर्टिकुलर प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के बाद वहां से जो रिजल्ट जनरेट होता है उसको एक्सेप्ट करने का काम होता है आउट फील्ड का। एंड देन प्रिंट एल एन और प्रिंट और प्रिंट एफ जो फंक्शन हमने यूज किया है उसका काम क्या है, आउटपुट को डिस्प्ले स्क्रीन में डिस्प्ले कराना। ओके, समझ आ गया कि अगर हम एक पर्टिकुलर जावा प्रोग्राम में आउटपुट जनरेट करना चाहते हैं तो उसके लिए कौन से स्टेटमेंट्स को हम यूज कर सकते हैं आउटपुट को जनरेट करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल लिया है, कोई भी एक लाइन को एज ए आउटपुट अगर मैं दिखाना चाहता हूं तो कैसे दिखा सकते हैं। कोई भी जावा प्रोग्राम को हम शुरू करते हैं मेनली बेसिकली जो एसेंशियल पार्ट है क्लास से, मेन क्लास से, मेन मेथड क्लास से। तो यहाँ पे क्लास मैंने क्लास नेम लिया एग्जाम्पल, जिसके अंदर मैंने मेन मेथड या फिर फंक्शन लिया है, जिसके अंदर मैंने system dot out dot print L N statement को यूज किया है आउटपुट प्रिंट करने के लिए। तो उसके अंदर मैंने क्या लिया, हेलो जावा। तो आउटपुट के हिसाब से वो क्या प्रिंट करेगा, हेलो जावा। ओके, तो आपको कुछ भी अगर आउटपुट के हिसाब से प्रिंट करना है तो उसके लिए इन तीन स्टेटमेंट्स में से कोई भी स्टेटमेंट को आप क्या कर सकते हो, कोई भी स्टेटमेंट को आप यूज कर सकते हो आउटपुट जनरेट करने के लिए या फिर आउटपुट को स्क्रीन में प्रिंट करने के लिए। Okay, so what is the difference between println, print and printf function? अगर तीनों में से कोई भी फंक्शन को यूज करके हम आउटपुट, आउटपुट स्क्रीन में जनरेट कर सकते हैं तो यहाँ पे तीन अलग-अलग फंक्शंस हमें क्यों प्रोवाइड किए गए हैं? एटलीस्ट यहाँ पे कोई ना कोई तो डिफरेंस इन तीनों के बीच होगा, जिसके वजह से हमें तीन अलग-अलग तरह के फंक्शंस प्रोवाइड किए गए हैं ताकि रिक्वायरमेंट के हिसाब से इन तीनों में से कोई भी फंक्शन को हम यूज करके आउटपुट जनरेट कर सकते हैं। सो, प्रिंट फ़ंक्शन अगर system dot out dot print मैं यूज़ करूँ और कुछ आउटपुट को प्रिंट करूँ तो वो आउटपुट को किस फॉर्मेट में प्रिंट करेगा? स्ट्रिंग के फॉर्म में प्रिंट करेगा। और एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देना कि अगर मैं system dot out dot print को यूज़ करके आउटपुट प्रिंट करता हूँ तो अगर मैंने यहाँ पे एक बार यूज़ किया system dot out dot print and उसके अंदर कुछ आउटपुट जो मुझे प्रिंट करना है उसको प्रिंट किया मैंने तो आउटपुट प्रिंट करेगा। फिर से मैंने यूज़ किया system dot out dot print और वहाँ पे और एक स्ट्रिंग वैल्यू है जिसको मुझे प्रिंट करना है। तो वहाँ पे आउटपुट स्क्रीन में यहाँ पे जो फ़र्स्ट आउटपुट प्रिंट किया था तो वो अगर हम system dot out dot print use कर रहे हैं तो वो कहाँ पे प्रिंट करेगा नेक्स्ट आउटपुट? वही सेम लाइन में प्रिंट करेगा। ओके, बट अगर हम चाहते हैं कि फ़र्स्ट फ़र्स्ट जो हमने यहाँ पे स्टेटमेंट यूज़ किया वो एक लाइन में प्रिंट करे, सेकंड वाला और एक लाइन में प्रिंट करे, तो वहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे? प्रिंट एल प्रिंट की जगह पे क्या यूज़ करेंगे? Print L print and print L method दोनों सेम तरीके से काम करते हैं, स्ट्रिंग के फॉर्म में आउटपुट को प्रिंट करते हैं, बट यहाँ पे system dot out dot print statement का काम क्या है? सेम लाइन में आउटपुट प्रिंट कर देता है। आप जितना बार भी system dot out dot print statement को यूज़ करो। बट प्रिंट एल फ़ंक्शन क्या करता है? एक आउटपुट प्रिंट करेगा, उसके बाद वो अपने कर्सर को मूव करके इधर ले आएगा, मतलब नेक्स्ट लाइन के स्टार्टिंग में ले आएगा। नेक्स्ट फिर से अगर हम system dot out dot print L use कर रहे हैं तो यहाँ से वो प्रिंट करेगा नेक्स्ट लाइन से, जैसे कि यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो पा रहा था अगर हम system dot out dot print statement को यूज़ कर रहे हैं तो। तो ये है difference print and print L N function के बीच। नेक्स्ट है प्रिंट एफ़ फ़ंक्शन। तो ये प्रिंट एफ़ फ़ंक्शन हमें स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग प्रोवाइड करता है, मतलब जैसे कि हम C C plus plus programming language में फॉर्मेट स्पेसिफायर यूज़ करते हैं, जैसे कि इंटीजर वैल्यू को रिप्रेजेंट करने के लिए परसेंटेज डी, फ्लोट वैल्यू को रिप्रेजेंट करने के लिए परसेंटेज एफ़, कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए परसेंटेज सी, ओके, स्ट्रिंग को रिप्रेजेंट करने के लिए परसेंटेज एस, ये फॉर्मेट स्पेसिफायर जैसे यूज़ करते हैं। जैसे कि C C plus plus programming language, जैसे कि सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हम प्रिंट एफ़ यूज़ करते हैं, उसी सेम तरीके से अगर हम यहाँ पे स्टेटमेंट को लिख के आउटपुट प्रिंट करना चाहते हैं तो वहाँ पे हम यूज़ करेंगे प्रिंट एफ़ फ़ंक्शन को, system dot out dot print F statement को। ओके, तो पता चला तीनों के बीच डिफरेंस क्या है। तो यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। पहले print and print L N mainly हम इस दो तरह के फ़ंक्शन वाले स्टेटमेंट को यूज़ करते हैं आउटपुट जनरेट करने के लिए, प्रिंट एफ़ को ज़्यादा यूज़ नहीं करते। ओके, तो जब भी आपको प्रोग्राम करना है, कहीं पे भी अगर आप आउटपुट प्रिंट करना चाहते हो तो आइदर आप print system dot out dot print statement को यूज़ कर सकते हो और system dot out dot print L N statement को यूज़ कर सकते हो। ओके, तो मैंने यहाँ पे क्लास से शुरू किया प्रोग्राम, उसके अंदर मैंने मेन फ़ंक्शन लिया, मेन फ़ंक्शन के अंदर मैंने यहाँ पे दो बार system dot out dot print L N use किया है। देखो क्या यूज़ किया है, प्रिंट एल एन, मतलब आउटपुट कैसे आएगा, इसका फ़र्स्ट प्रिंट करेगा वन, Print L N again two इसके अंदर क्या है? टू तो ये प्रिंट करेगा यहाँ पे टू प्रिंट एल एन फिर से यहाँ पे कर्सर आ जाएगा। उसके बाद system dot out dot print मैंने यहाँ पे लिया है तो क्या प्रिंट करेगा यहाँ पे? प्रिंट वन वन क्या करेगा वहाँ पे? One print okay one print then cursor कहाँ पे रहेगा? वहीं पे कर्सर रहेगा। Then फिर से system dot out dot print तो वहाँ पे प्रिंट करेगा टू डॉट प्रिंट तो ये आउटपुट आना चाहिए, क्योंकि अगर हम प्रिंट एल वाला स्टेटमेंट यूज़ कर रहे हैं तो इसको प्रिंट करने के बाद कर्सर कहाँ पे आ जाएगा? नेक्स्ट लाइन में स्टार्टिंग में आ जाएगा। उसके बाद जो भी प्रिंट करेंगे, वो स्टार्टिंग से वहाँ से प्रिंट करेगा। फिर से प्रिंट एल हमने यूज़ किया, ये प्रिंट करने के बाद कर्सर फिर से स्टार्टिंग में आ जाएगा। यहाँ पे हमने प्रिंट यूज़ किया तो इसको प्रिंट करेगा, कर्सर वहीं पे रहेगा। फिर हमने प्रिंट यूज़ किया तो इसको प्रिंट करेगा, कर्सर फिर से वही रहेगा। ओके तो आउटपुट क्या आएगा? One print L N two print L N one print two print. Okay so print L N and print अगर हम यूज़ कर रहे हैं आउटपुट प्रिंट करते वक्त सिस्टम डॉट आउट के साथ तो कैसे आउटपुट वो प्रिंट करेगा उसके बारे में अभी हमने देखा। ओके और कुछ एग्जांपल लेते हैं। अगर हम कुछ वेरिएबल्स को प्रिंट करना चाहते हैं या फिर कुछ लिटरल्स को प्रिंट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं? क्लास से शुरू किया मैंने, मेन फ़ंक्शन लिया, उसके अंदर मैंने डबल डाटा टाइप यूज़ करके नंबर नाम का वेरिएबल डिक्लेयर किया, जहाँ पे मैंने डबल वैल्यू स्टोर किया है। और उसके बाद मैंने दो बार system dot out dot print L N use किया, मतलब फ़र्स्ट यहाँ पे क्या है 94 लिटरल है तो 94 प्रिंट करेगा, नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा कर्सर स्टार्टिंग में। फिर क्या प्रिंट करेगा, नंबर, तो नंबर के अंदर क्या है, नंबर के अंदर है माइनस टेन पॉइंट सेवन, तो यहाँ पे प्रिंट करेगा minus ten point seven, ninety four minus ten point seven. Okay, तो कोई वेरिएबल या फिर लिटरल को प्रिंट अगर करना हो तो कैसे करना हो पता चल गया। अभी अगर हमें कोई कंकेटिनेटेड स्ट्रिंग, मतलब अगर मेरे पास मोर देन वन स्ट्रिंग्स हैं तो उनको कंबाइन करके एक बार में ही अगर मैं आउटपुट प्रिंट करना चाहता हूँ system dot out dot print L N या फिर system dot out dot print statement को यूज़ करके, तो कैसे कर सकता हूँ। क्लास से शुरू किया मैंने, मेन फ़ंक्शन लिया, डबल डाटा टाइप यूज़ करके नंबर वेरिएबल डिक्लेयर किया जहाँ पे मैंने नंबर स्टोर किया। फिर मैंने दो बार यहाँ पे system dot out dot print L N use किया। प्रिंट एल एन मतलब पहले इसको प्रिंट करेगा। तो यहाँ पे हम कैसे दो अलग अलग स्ट्रिंग्स को कंकेटिनेट करके, कंकेटिनेट करना मतलब क्या, दो या फिर दो से ज़्यादा स्ट्रिंग को कंबाइन करके सिंगल स्ट्रिंग के फॉर्म में रिप्रेजेंट करने को हम बोलते हैं कंकेटिनेशन। तो यहाँ पे ये एक स्ट्रिंग है I am और एक स्ट्रिंग है स्टूडेंट। तो ये सिंबल जो है ये कंकेटिनेशन सिंबल है, जिसको यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, दो अलग अलग स्ट्रिंग्स या फिर एक स्ट्रिंग को एक नंबर के साथ, एक वैल्यू के साथ हम क्या कर सकते हैं, कंबाइन करके उसको सिंगल स्ट्रिंग वैल्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो इसका आउटपुट क्या आएगा, I am a student. तो यहाँ पे प्रिंट करेगा वो क्या, वो प्रिंट करेगा I am a student. Okay, I am a student print करेगा। I am a student print करने के बाद फिर ये जंप करके किधर आ जाएगा, ये जंप करके जबकि हमने प्रिंट एल एन यूज़ किया है तो उसका कर्सर जंप करके कहाँ पे आ जाएगा, नेक्स्ट लाइन के स्टार्टिंग में। फिर नेक्स्ट लाइन के स्टार्टिंग में क्या प्रिंट करेगा, यहाँ पे Number equals to double quote के अंदर जो हम रखते हैं वो नॉर्मली मैसेज के फॉर्म में दिखाता है, बट अगर हमें कोई वेरिएबल का value as a output print करना हो तो वहां पे हम वेरिएबल का नेम मेंशन करते हैं, जो कि प्रीवियसली हमने यहाँ पे देखा। अगर मुझे वेरिएबल का वैल्यू प्रिंट करना है तो वेरिएबल का नेम लेंगे, और अगर स्ट्रिंग प्रिंट करना है तो उसको डबल कोट के अंदर रखेंगे। तो जिसको मुझे स्ट्रिंग के हिसाब से प्रिंट करना है उसको मैंने डबल कोट के अंदर रखा, जिस वेरिएबल का वैल्यू मुझे प्रिंट करना है उसको हम बाहर रखेंगे। तो नंबर के जगह पे क्या दिखाएगा, 97.5। So this will be the output. I am a student and number equals to 97.5। So I think आज के क्लास में जिस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में हमने डिस्कस किया कि हम कैसे एक बेसिक प्रोग्राम में आउटपुट जनरेट कर सकते हैं, आउटपुट डिस्प्ले कर सकते हैं हमारे आउटपुट स्क्रीन में किस किस तरह के स्टेटमेंट्स को यूज करके, उसके बारे में आज के क्लास में हमने डिस्कस किया। और उसके साथ भी हमने देखा कि बाय डिफॉल्ट हम system dot out dot print L N हो या फिर system dot out dot print हो, उन स्टेटमेंट्स को यूज करके स्ट्रिंग के फॉर्म में आउटपुट जनरेट कर सकते हैं। पर अगर हमें कोई वेरिएबल या फिर लिटरल्स को आउटपुट के हिसाब से प्रिंट करना हो उन्हीं स्टेटमेंट को यूज करके, वो कैसे कर सकते हैं वो भी हमने देखा। उसके साथ अगर कंकेटिनेटेड स्ट्रिंग, मतलब दो अलग-अलग स्ट्रिंग को कंबाइन करके एक स्ट्रिंग के फॉर्म में आउटपुट के हिसाब से कैसे जनरेट कर सकते हैं, एक स्ट्रिंग को एक वेरिएबल के साथ ज्वाइन, ज्वाइन करके उसको कैसे एक स्ट्रिंग के फॉर्म में एज आउटपुट जनरेट कर सकते हैं, वो भी हमने आज के क्लास में डिस्कस किया एग्जाम्पल के थ्रू। सो I think आज के क्लास में जिस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में हमने डिस्कस किया आप लोगों को समझ आ चुका है। सो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसे और कुछ टॉपिक के बारे में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।